Hi guys, welcome back to my channel all in help and tricks. तो आज की वीडियो में आप लोगों को और एक लोन एप्लीकेशन का review दूंगा। इस एप्लीकेशन का नाम है Kovai loan. तो इसी एप्लीकेशन आप लोगों को एप्पल ऐप स्टोर पे दिखने को मिल जाएगा। तो, तो गाइस Kovai loan एप्लीकेशन एक ऑनलाइन लोन एप्लीकेशन है और गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि एप्लीकेशन फाइव लाख रुपीज़ तक की लोन प्रोवाइड करता है और टेन डे प्रोवाइड करता है थ्री मंथ से लेकर ट्वेल्व मंथ तक। और इस एप्लीकेशन की प्रोसेसिंग फी है टू परसेंट और इंटरेस्ट रेट है थर्टी टू पॉइंट एट परसेंट। तो गाइस Kovai loan एप्लीकेशन पे लोन अप्लाई करने से पहले इस वीडियो को आप जरूर इन तक देखिएगा। इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को इस एप्लीकेशन की रियलिटी बताऊंगा कि इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की इंटरेस्ट रेट और सर्विस फी लिया जाता है और इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की लोन कितने दिनों के लिए प्रोवाइड किया जाता है और ये एप्लीकेशन लोन के लिए सेफ एप्लीकेशन है कि नहीं। और साथ ही साथ ये बताऊंगा कि अगर आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन से लोन लेकर फंस चुका है और लोन repayment के लिए आप लोगों को बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जा रहा है तो इससे बचने का सोल्यूशन क्या है, इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो गाइस चलिए पहले Kovai loan एप्लीकेशन की लोन प्रोसेस के बारे में बात कर लेते हैं। तो गाइस इस एप्लीकेशन को ओपन करने के टाइम पहले इंटरफेस आएगा लॉगिन का। लॉगिन करने के बाद आप लोगों को प्रोवाइड करना होगा पैन कार्ड डिटेल्स और Aadhaar card details. PAN card details और आधार कार्ड डिटेल्स प्रोवाइड करने के बाद प्रोवाइड करना होगा emergency contact number. Emergency contact number provide करने के बाद कंप्लीट करना होगा face verification. Face verification complete करने के बाद लास्ट में फिल करना होगा bank details. Bank details fill करने के बाद आप लोगों को दिखाया जाएगा कि इतना तक की लोन का एलिजिबिलिटी मिल चुका है। तो कैसे भी बात ये कि अगर आप लोग Kovai loan एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करते हैं और आप लोगों का डॉक्यूमेंट्स वगैरह सही है, सिबिल अच्छा है, तो आप लोगों का लोन अप्रूव हो जाएगा। और लोन अप्रूव होने के बाद कुछ घंटा या कुछ मिनट्स के अंदर आपको जो भी लोन अमाउंट का अप्रूवल मिलेगा वो लोन अमाउंट आपका बैंक खाते में क्रेडिट हो जाएगा। तो गाइस अभी आप लोगों को मैं Kovai loan एप्लीकेशन की रियलिटी बताऊंगा कि गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि एप्लीकेशन फाइव लाख रुपीज़ तक की लोन प्रोवाइड करता है। बट गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से थ्री थाउजेंड से लेकर फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक की लोन प्रोवाइड किया जाता है। और इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि एप्लीकेशन थ्री मंथ से लेकर ट्वेल्व मंथ तक टेन डे प्रोवाइड करता है। बट गाइस ये एप्लीकेशन सिर्फ और सिर्फ सेवन डेज के लिए टेन डे प्रोवाइड करता है। और गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि इस एप्लीकेशन की प्रोसेसिंग फी है टू परसेंट। बट गाइस इस एप्लीकेशन की प्रोसेसिंग फी टू परसेंट से ज़्यादा है। और इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि इस एप्लीकेशन की मैक्सिमम इंटरेस्ट रेट है thirty two point eight percent. But guys इस एप्लीकेशन की interest rate thirty two point eight percent से ज़्यादा है। तो वैसे आप लोगों को मैं पूरा डिटेल्स में बता दिया कि Kovai loan एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की इंटरेस्ट रेट और सर्विस फ्री जाता है और इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की लोन कितने दिनों के लिए प्रोवाइड किया जाता है। और गाइस अभी आप लोगों को मैं बताऊंगा कि अगर आप लोग Kovai loan एप्लीकेशन से लोन लेंगे तो क्या क्या प्रॉब्लम का सामना करना होगा। जैसे कि जब लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करने के लिए जाते हैं उसी टाइम आप लोगों को काफ़ी सारे परमिशन अलाउ करने के लिए कहा जाता है और आप लोग क्या करते हैं सारे के सारे परमिशन को अलाउ कर देते हैं और उसी टाइम इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन मोबाइल की डेटा और कॉन्टैक्ट लिस्ट को एक्सेस कर लेता है। फिर गाइस अगर आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेने के बाद लोन को टाइमली किसी भी कारण repayment नहीं कर पाएंगे तो ड्यू डेट से पहले डिफरेंट डिफरेंट नंबर से आप लोगों को कॉल और एसएमएस करके बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जाएगा। और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन क्या कहता है लोन repayment के लिए कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर पर कॉल करके अब्यूसिव लैंग्वेज यूज़ करता है। और गाइस इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन repayment के लिए ऐसा भी कहते हैं कि लोन अप्लाई करते टाइम जो आप लोग सेल्फी फोटो अपलोड करते हैं और साथ ही साथ ये सब लोन एप्लीकेशन गैलरी को भी एक्सेस कर लेता है और गैलरी पे जो भी फोटो है उस फोटो के साथ न्यूड फोटो ऐड करके उस एडिटेड न्यूड पिक्चर को कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को सेंड करता है।
और इस टाइप का सेवन डेज़ वाले लोन एप्लीकेशन ऐसा भी कहते हैं कि लोन रिपेमेंट करने के बाद भी अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करता है। और गाइस मैं आप लोगों को साफ साफ कह देता हूँ कि इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन एनबीएफसी रजिस्टर्ड और आरबीआई रजिस्टर्ड नहीं होता है। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन लोन के नाम लोगों से ज़्यादा इंटरेस्ट, सर्विस फी और पेनल्टी चार्जेस लेता है और बहुत ही कम दिनों के लिए टेन्योर प्रोवाइड करता है सिर्फ सेवन डेज के लिए। और गाइस इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करता है। और गाइस सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन ऐसा भी कहते हैं कि लोन रिपेमेंट के लिए ड्यू डेट से पहले डिफरेंट डिफरेंट नंबर से कॉल और एसएमएस करता है और आप लोगों को बोलेगा कि एक एक्सटेंशन अमाउंट पे कीजिए, आपका जो टेन्योर है और सेवन डेज के लिए इंक्रीज कर दिया जाएगा। फिर आगे जाके आप हाफ अमाउंट पे कीजिए, आपका लोन क्लोज हो जाएगा। फिर गए सेवन डेज के बाद आप लोगों को और कॉल और एसएमएस करके बहुत तरीके से हैरेसमेंट और परेशान किया जाएगा और आप लोगों को फुल अमाउंट पे करने के लिए कहा जाएगा। तो ऐसे करके आप लोगों को सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन की तरफ से लूटा जाएगा। तो गाइस ऐसे सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन की तरफ से लोन के नाम बहुत तरीके से स्कैम किया जाता है। और एक चीज़ अगर आप Kovai loan एप्लीकेशन से लोन लेते हो, लोन लेने के बाद किसी भी तरह की इशूज़ या कोई प्रॉब्लम होता है, फिर अगर आप लोग इस एप्लीकेशन के साथ कॉन्टैक्ट करने की कोशिश करेंगे तो कॉन्टैक्ट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इस लोन एप्लीकेशन की कॉन्टैक्ट डिटेल्स पर कोई नंबर दिखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ एक ईमेल दिखने को मिलेगा। अगर आप लोग इस ईमेल पे कॉन्टैक्ट करेंगे तो रिस्पॉन्स मिलेगा या नहीं मिलेगा, इसका कोई गारंटी नहीं है। तो वैसे भी बात है कि Kovai loan एप्लीकेशन लोन के लिए सेफ एप्लीकेशन है कि नहीं, तो इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन टोटली अनसेफ और फर्जी होता है। अगर आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लेंगे तो आप लोगों को बहुत तरीके से ब्लैकमेल और टॉर्चर किया जाएगा, जो मैं ऑलरेडी इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को बता चुका हूँ। और गाइस कोई भी लोन एप्लीकेशन रियल है या फर्जी है आप लोग ऐसे पता कर सकते हैं। उस एप्लीकेशन की ईमेल एड्रेस चेकआउट कीजिए, अगर email address Gmail dot com, Outlook dot com पर रहता है तो वो सब लोन एप्लीकेशन फर्जी होता है। और साथ ही साथ उस एप्लीकेशन के एड्रेस डिटेल्स को जाके गूगल पे सर्च कीजिए, अगर उस एड्रेस पे उस लोन एप्लीकेशन का नाम शो नहीं होगा तो वो सब लोन एप्लीकेशन फर्जी होता है। और गाइस अभी आप लोगों को मैं Kovai loan एप्लीकेशन के बारे में एप्पल ऐप स्टोर पे वन स्टार रेटिंग पे जो रिव्यू दिया गया है रिव्यू दिखाऊंगा। इस एप्लीकेशन के वन स्टार रेटिंग रिव्यू देखने के बाद आप लोगों को अच्छी तरीके से पता चल जाएगा कि Kovai loan एप्लीकेशन एक टोटली अनसेफ और फर्जी लोन एप्लीकेशन है। तो गाइस जैसे कि पहला रिव्यू देख सकते हैं बिग स्कैमर, और इन्होंने रिव्यू पे ये कहा है कि इन्होंने इस एप्लीकेशन पे लॉगिन करके आगे का प्रोसेस कंप्लीट नहीं किया है, फिर भी इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन प्रोवाइड किया गया है और इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही ज़्यादा है। और इन्होंने रिव्यू पे ये भी कहा है कि ये एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को कॉल करता है। नीचे और रिव्यू पे ये कहा गया है कि फ्रॉड है और इन्होंने रिव्यू पे ये कहा है कि ये एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करता है। नीचे और रिव्यू पे ये कहा गया है कि स्कैमर, और इन्होंने रिव्यू पे ये कहा है कि इन्होंने इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई किया था और two thousand six hundred thirty rupees का लोन मिला था और टेन डे प्रोवाइड किया गया था सिर्फ सेवन डेज़ के लिए और सेवन डेज़ के अंदर जो टोटल repayment अमाउंट था फोर थाउजेंड रुपीज़। तो गाइस देख सकते हैं इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही ज़्यादा है। नीचे और रिव्यू देख सकते हैं fake ऐप। नीचे और रिव्यू पे ये कहा गया है कि fake ऐप, और इन्होंने रिव्यू पे ये कहा है कि इस एप्लीकेशन के इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही ज़्यादा है। और लास्ट रिव्यू पे ये कहा गया है कि fake ऐप।
तो गाइस Kovai loan एप्लीकेशन के बारे में एप्पल ऐप स्टोर पे वन स्टार रेटिंग पे जितने सारे रिव्यू दिया गया है, हर एक रिव्यू पे साफ साफ कह दिया गया है कि Kovai loan एप्लीकेशन एक टोटली अनसेफ और फर्जी लोन एप्लीकेशन है और इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही ज़्यादा है और ये एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करता है। और गाइस अभी आप लोगों को मैं बताऊंगा कि अगर कोई ऑलरेडी Kovai loan एप्लीकेशन से लोन लेके फंस चुका है और लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जा रहा है, तो इससे बचने का सोल्यूशन क्या है। जैसे कि आप लोग इस एप्लीकेशन से लोन लिया है और लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जा रहा है। और गाइस अगर किसी के साथ ऐसा हो रहा है कि आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लिया है, लोन को रिपेमेंट कर चुका है, फिर भी दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जा रहा है, जैसे कि लोन रिपेमेंट के लिए एडिटेड न्यू पिक्चर आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट को सेंड किया जा रहा है, लोन रिपेमेंट के लिए आपका डेटा का मिसयूज़ किया जा रहा है, लोन रिपेमेंट के लिए आपको और आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट को कॉल करके अब्यूसिव लैंग्वेज यूज़ किया जा रहा है। तो इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए गाइस, अगर ये एप्लीकेशन अभी भी आपका मोबाइल पे है तो इस एप्लीकेशन के डेटा क्लियर करके इस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर दीजिए और साथ ही साथ आप लोग अपना सेफ्टी के लिए एक cyber crime complaint और पुलिस कंप्लेन जरूर कीजिए। और गाइस कोई भी लोन एप्लीकेशन के खिलाफ ऑनलाइन cyber crime complaint कैसे करना होगा, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे उस वीडियो का लिंक दिखने को मिल जाएगा, तो इस वीडियो को देख के आप लोग cyber crime complaint जरूर कीजिए। और गाइस अगर इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन रिपेमेंट के लिए आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट को कॉल करके अब्यूसिव लैंग्वेज यूज़ किया जा रहा है, लोन रिपेमेंट के लिए आपका एडिटेड न्यूड पिक्चर आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट को सेंड किया जा रहा है, तो इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए, आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को बोल दीजिए कि मेरे साथ लोन के नाम स्कैम हो चुका है, अगर लोन रिपेमेंट के रिलेटेड मेरे नाम पे किसी भी तरह की कॉल और एसएमएस आए और मेरा कोई एडिटेड न्यूड पिक्चर सेंड किया जाए तो आप लोग इग्नोर करें और साथ ही साथ जो भी नंबर से कॉल और एसएमएस आएगा सीधा जाके उस नंबर को ब्लॉक कर दीजिए। और गाइस अगर इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को कॉल और एसएमएस करके बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जा रहा है, तो इस एप्लीकेशन की कॉल और एसएमएस से बचने का सोल्यूशन यही है कि इस एप्लीकेशन की एक भी कॉल और एसएमएस का आप लोग रिस्पॉन्स ना करें और कुछ दिनों के लिए आप लोग कॉल और एसएमएस पे इनएक्टिव रहिए, यानी आप लोग अपना सिम कार्ड को टेन डेज से लेकर फिफ्टीन डेज तक ऑफ कर दीजिए। और गाइस अगर उस नंबर पे व्हाट्सएप अकाउंट है तो व्हाट्सएप अकाउंट को भी कुछ दिनों के लिए बंद कर दीजिए। और के साथ ही साथ आप लोग ऐसा कीजिए कि ट्रू कॉलर एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अननोन कॉल और फॉरेन नंबर को ब्लॉक कर दीजिए, तो इससे क्या होगा, अननोन नंबर और फॉरेन नंबर से जो भी कॉल आएगा वो ऑटोमेटिकली काट जाएगा। और गाइस अगर इस टाइप के सेवन वाले लोन एप्लीकेशन की तरफ से आप लोगों को ऐसे डराया जाता है कि आप अगर लोन को रिपेमेंट नहीं करेंगे तो आपके खिलाफ पुलिस केस किया जाएगा, आपके खिलाफ लीगल एक्शन लिया जाएगा, तो गाइस मैं आप लोगों को बता देता हूँ इस टाइप के सेवन वाले loan application NBFC register RBI register नहीं होता है। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन टोटली इलीगल होता है। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आपके खिलाफ कोई लीगल एक्शन नहीं ले पाएगा और अगर इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आपके खिलाफ कोई पुलिस केस नहीं कर पाएगा। तो गाइस इस टाइप का सेवन वाले लोन एप्लीकेशन आंसर और फर्जी होता है और आप लोग इस टाइप का सेवन वाले लोन एप्लीकेशन से सावधान रहे। और गाइस मेरी तरफ से मैं कभी भी इस टाइप का लोन एप्लीकेशन लोन के लिए रिकमेंड नहीं करते कि आप लोग इस टाइप का लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करें। और गाइस आप लोग एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा कि अगर आप लोग कोई भी सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेते हैं और लोन को रिपेमेंट करना चाहते हैं तो एप्लीकेशन के थ्रू रिपेमेंट कीजिए। और गाइस आप लोग ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा कि कोई भी सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन के कस्टमर केयर नंबर गूगल पे सर्च करके उस नंबर के साथ कॉन्टैक्ट करके रिपेमेंट मत कीजिए। अगर आप लोग रिपेमेंट कर देंगे तो आप लोगों के साथ फ्रॉड हो जाएगा, फिर दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जाएगा।
और गाइस आप लोग एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा कि एप्पल ऐप स्टोर पे कोई भी लोन एप्लीकेशन को देख के तुरंत जाके उस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई ना करे। पहले एप्पल ऐप स्टोर पे उस एप्लीकेशन की रिव्यू चेकआउट कीजिए, यूट्यूब और गूगल पे भी जाके उस एप्लीकेशन की रिव्यू चेकआउट कीजिए और साथ ही साथ उस एप्लीकेशन की कॉन्टैक्ट डिटेल्स चेकआउट कीजिए कि कॉन्टैक्ट डिटेल्स प्रॉपर्ली वर्क कर रही कि नहीं। तो ये सारी चीज़ें चेकआउट करने के बाद ही आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करें। और गाइस अगर किसी को Loan app के रिलेटेड किसी भी तरह की इश्यूज या कोई प्रॉब्लम होता है तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक दिखने को मिल जाएगा। आप लोग इंस्टाग्राम के थ्रू मेरे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो गाइस यही था उसका एक छोटा जानकारी। तो गाइस अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो गाइस आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।